प्रॉप्धाद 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 चांद आणंजना स्लागया चक्षियोर॑न मिलितं येनधास्माई śृिगुुरु ले नमहां श्रीचा ये नो भिष्ठम स्थाफितं ये न भूदले स्वयमरूपह रामहीयं ददाति सुपतान्तिकं वंदे हम श्रीगुरो श्रीवतर्फर्गमलं भृण वाश्चा स्री रूपं सागर्चातं सहाग नरग्नाथानितं तंससचिपं साध्वैतं सावदूतं परिजनसःतं क्रिष्नचैतन्यदेवं श्री राधा करिष्न पादान सागरनदेप श्री विशाकान्यदाश्चा हे कृष्ण करुणा सिंधो दीन बंधो जगत्पदे गोपेश गोपिका कांते राधा कांते नमो सुथे तप्त कांचन गाउरांगी राधे व्रिंदा वनेश्वरी व्रिष्भानू सुथे देवी पनमामी हरी प्रिये वांचा कल्पतरूभ्यस्चा कृपास न्दुब्य एवचा पतितानाम पावने भ्यो वैष्णवे भ्यो नमो नमहा जैश्री कृष्ण चैतन्या प्रभुनत्यानंद श्री द्वाइदगदाधर श्रिवास अधिंगोर भक्त वरिंद अरे कृष्णा हरे कृष्णा बॉच्छ निर्दिशेष शुन्यवादी पाश्चा पतित वद्वाइद अरे कृष्णा हरे कृष्णा तुम पध्वाचारे जी का आज तिरवाव दिवास है और हमारे संपरदाय के दिखा जातो ऐसे हो एचोडी है हैं हैरे कृष्णा हृष्णा तो इसलिए बहुत ही आने शुपान मद् entr चाहरे जी का विजसे कि अब पैसे देख जाए तो कल्यूग में saari परंपरा है जो čार परंपरा हैं चार संपरदाएं है प्रवाने संपरदाइं ऐसी खिषड़ी जिससे बदाजी में हो जाए तो फिर या करेकर ऐसे में फिर आचारों क्या मुश्क्ता पढ़ती है जो कि परंपरा में चीजों को क्लियर करते है अनर्थों को दूर करते है तो किसी परंपरा में इसे अनर्थों को दूर करना ये आचारों का कारे होता है तो इसी कारे को लेकर के आए श्रीपात मध्वा चारे जी तो गई माई लोग उनका नाव गोलता है माध्वा अचारे क्योंकि माध्व, राध्व, माध्व, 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 माध्वा अचारे ये बहुती चूट बनती है पर असल में वास्ते में इनका नाम है मध्व ऐचारे मध्व मतलब मधू मध्व means sweet और व का मतलब दिविग्ञान तो भक्ती के दिविग्ञान के शहद को जो लेकर किया है शहद जैसा मीठा भक्ती का ज्यान जो लेकर किया है वो है मध्व ऐचारे तो इस सुनगरा माधवाचारे नहीं है कभी कि हम पंजाबी लोग वैसे बोल देते हैं बले बले लेकिन असल में the name is मधवाचारे मधू and व so मधव so like that और उनका बहुत विशेश थाने विशेश रूप साम देखते हैं कि जो ठीजम का जो evolution है उसमें सबसे आखिर में जिनका नाम आता है वो है श्रीपाद मधवाचारे कैसे हैं किस पकार से अब थोड़ सा हिस्टे में जाएंगे हम सो जानते हैं श्रिंगी श्रिंगी ने श्राब दिया था श्रामिकरशी के पुतर थे परिशन महारा को श्राब दिया परिशन महारा को श्राब दिया परिशन महारा की पर्वम से श्राब दिनी वासे हम जाते हैं ब्रामनों की श्रक्ती कम होई और ब्रामनों जब श्रक्ती कम होई तो तटाकते ब्रामनों है एन फिर्शोशन करना शुरू किया, और इस पेसे कई लोग ज़ो थे हैं, उन्हें सेनातन धर्ड़कों छोड़ धिया, थो शूतर हम वी नुग घूते हैं, ऑम को जो छूपा छूँत करते हो, हमारासे ततरसकार करते हो, हमको मंदरे परवश्चिक करते हैं, करें दो भोग भाग जा तुम लो हम सेनातन ध्र̫ को अध्याग दिया तो फिर लोगोंने पाप करना शुरू कर दिया । अब क्या किया जाए यह भ ऐगा तो तो ऐसे लोग हो गए ब्रह्मनों का हाल हो गया, शर्मा साब पाप का नमे नहीं शर्मा थे, तो ऐसे में ब्रह्मनों का पतन हो गया और छुआ छूट, उची जाद, नीची जाद, फला, धिमका, ये वो सब शुरू हुआ तो इसके लोग जब पाप की जीवन में लिप्त हो और जो वेदों का मिस्यूस होना शुरू हो गया, तो ऐसे में जो माइनस वन, माइनस टू, माइनस त्रियाने की जो पाप का जीवन है, माइनस वन को अब जीरो पे लेकर क्या है, महात्मा पो जाए, लगना में पहाड़ो बठों, पहले ठीक का, इसमें मुजिक सिस्टम छ और जाए, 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 अब जाए, यह जाए, यह, माइक कालाल पास वे आए, इसको, यह, तो इसलिए है, अब जो लोग पाप के कार में जिव लिखत हो गया इस तो फिर आप उनको माइनस वन से लेकर का आना है, जीरो पे, तो यह कार है किया मात्वा बुद्धने शुनिवाद किया तुम वेदु को पालम कर रहे हैं किया इसमे क्या ये बली बली देना कुछ नी रखाए Experience is everything शास्तर बार कुछ नी This is a mythological text No God, nothing doing Just morality अहिंसा पर्मुद्धन बुद्धम, शरणम, गच्छामी Zero शुनिवाद निर्वान का बतलब The existence or non-existence That is शुनिवाद So minus one से आगे हम Zero Is this better? Minus one से बही Zero पागे हम Very good Okay, zero के बाद तर कहा आता है One इसके बाद तर आए अधी शंकर अचारी अध्वाइत बाद One Everything is One Jee One, Paramatma, One Paramatma, Prakarti, One प्रकरतियन जी, One आपस अधारी जी, One One, One, One अध्वाइत दो नहीं, एक एक, एक और एक अब हाला कि आदी जब माताभूत आये थे तो माताभूत ने क्या किया अब शास्त्र को रिजट कर गया क्यों? शोगी शास्त्र का मिस्यूस को रिजट करना था तो इस चक्कर में शास्त्र को रिजट करना पड़ गया लेकिन शास्त्र को तो लेकर का आना है तो आदी शंक्राइचारी जी ने क्या किया शास्त्र को वापस लेकर क्या बेदो को लेकर क्या है और अद्वाइत सिध्धान को लेकर के चले अब अब शास्तर को वापिस लाना तो हो गया है very good commendable job बादी शंकरे चारे जी लेकिन सारा सिध्धान नहीं बता पाए विकास ये तो अभी शूने बाद में तो इसलिए बहुत फिलोस्वी को थोड़ा सागे लेकर के चले लेकिन निर्वाण था कि शूने में विलीन होना है एक होना है और अपने आपको zero करना है यहाँ पर था एक करना है देडा का अब रह्म के अंदर तो इसलिए अध्वाइत अध्वाइत का से धान थे करका है अधी शंक्राचारी जी लेकिन वाण से में बुद्धिजम ही था अध्वाइत कवर्ड बुद्धिजम फिलोसफी लेकिन वेदों को वापसे करके है उपनेश्टों को वापसे करके है वेरी गुड़ ओके शास्त्र तो वापस आ गई अध्वाइत की बौंडरी के भाएर डाल दीए बुद्धिजम को इसम इतना बर्मा में है, श्रीलंका में है, भुटान में है, तिब्थ में है इंडिया से प्टिकली खज़ गर दिया है तो इसलिए अब इंडिया की बौंडरी के भाहर कर लिया है very powerful preaching लेकिन भक्ती तु बताएंगे निगी आदिशंकर चाहरी जी ने अंदर से तो भक्त थे वो आदिशंकर चाहरी लेकिन बहार से बताना पढ़ा अधवईत अधवईत निराकार निराकार एक तूही निराकार बताना पढ़ा उंको लेकिन अधवईत वाद दिया था उनने मायवाद नहीं दी था मायवाद उसे और छी छोड़े लोगों ने पहला गिया अधवईत आगया वन भी आगया अब बन की बात की आएगा 1.5 1.5 लेकर आए श्रीपाद राम उने जो चाहरे थी भी आटाए है, आए याए, वी आए, वी आए, वी आ वे आद जोड़े गशिषा कर रहा है वे ए हुआ था क्वाद देर लोड 1.5 जो की वेश्षनल से धान थामाहस हम भहवाण के एप्रवईत है है ऐसे हम मांते हैं इसकी भागा कि हम भगवान की शक्ति है very nice so 1.5 हो गया इस तरह से अच्छा 1.5 तो हो गया because रामुरी चारी जी वाज of course he was cutting मायवाद अदवाइत वाद लेकिन हर चीज़ मुला भी विदान्तिक champion 1.5 से संतुष नहीं है हमाने शरी पाद मध्वाद चारे वने कrontष द।वाद द॥वाद everything is true सब चीज़ालग अलग अलग है हम और भगवान अलग अलग बगवान अलग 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 य। अलग अलग Taste भगवान व्छवान झावतार अलग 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 तो हर चीज़ को तक्त्वा में एक्स अपसल्यूटली क्रिस्टल क्लिर डिफाइन किया तो श्रीपाद मद्वाचारे जी ने किया और क्योंकि उन्हें हर चीज़ को बहुत डिस्टिंक्ली और बड़ी पाफुली एक्स्पेइन किया बड़ी डीटेल वे में इसलिए गवाद ने चुना तो किनका संप्रदाई चुना श्रीपाद मद्वाचारे जी का संप्रदाई चुना गवाद श्रीक्रिष्ने वेन इसदेड़ी तक वैसे दा देखा जाथ हो बाकी संप्रदाईओं में जो शिक्षाए हैं तो हम उनको भी पालन करते हैं, no doubt श्री कृष्ण चेतने महापुलू ने चारो संपरदायों से उनका बेस्ट बेस्ट लिया और डाला गौड़े वैशन संपरदाय के अंदर तो बैसे हम लोग आते हैं मद्वाचारी जी के संपरदाय में हाते हैं तो मद्वाचारी जी के संपरदाय से लिया श्री विग्र सेवा और मायवाता खंडन अदवाइत वाथ का खंडन करना और सास अतमे भवाद की श्री विग्र की सेवा करना जिसको बेवकूफ लोग मूर्ती बुजा बोलते हैं तो ये दोनों चीजें जो ली ये लिए मद्वाचारी जी के संपरदाय से रामुन चारी जी के संपरदाय से लिया वैशनव सेवा भक्तों की सेवा करना दुस्ता शुद्ध भक्ती ये दो लिये श्री बात रामुन चारी जी के संपरदाय से और कृष्णई का शरनव ये लिया विष्ण स्वामे जी के संप्रदाय से और निम्भार का चारी जी के संप्रदाय से लिया रादी का आश्रे श्रीबती रातरानी का आश्रे और गोपी भाव ये लिया निम्भार का चारी जी के संप्रदाय से लेकिन विशेशुप से लोड़े चुना मध्वाचारी के संपरदाय को reason भी मध्वाचारी चुना तत्व को बहुत अच्छे से clearly संझाया और साथ साथ में बस इस को अच्छे संझाने के लिए श्रीपाद मध्वाचारी तो इसलिए मध्वाचारी चुना उनका संपरदाय को फिर मध्वाचारी के बाद फिर आगे श्री कृष्ण चैतने महाप्रभू योगि हम माइनस न से शुरू है थे माइनस वान जीरो शुन्यवाद और गुद्दिज्म फिर एक अध्वाद आधि श्रंकराचार्य तिर 1.5 विशिष अध्वाद आध्वाद आध्वाद उसका 2 द्वाद आध्वाद आध्वाचारे उसका 3,4,5,6,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9 बाध्वाद इस्तरा से एफिर एक है भादिशन चैतनिया महाप्रभू श्रेक्रिष्ण चैतनिया महाप्रभू देखाई जब श्रीपाद मध्वाचारे जी आये थे नौदीप के अंदर तो वहाबर महाप्रभू उनको बताया भी कि मैं आगे जाके परकट होंगा आपके संपरदाय में आपके संपरदाय में और कुछ भक्तों का समाना है कि मध्वाचारे जी के अंदर वासे माध्वी गोपी भी है तो इसलिए भी उनकी संपरदाय को चुना गया तो ऐसा ही माना आता है तो इसलिए उनकी विशेश सान है श्रीपाद मध्वाचारे जी का और सबसे ज़्यादा miraculous pastimes मैं चमतकार से भरीवी जो लीलाएं है जिन अचारे सबसे अधिक सारे सारे अचारे ने चमतकार दिखाएं लेकि इनके कुछ अद्भूती चमतकार भरी लीलाएं हैं तो उन पिया आज हम कुछ अचा करने अपर आस करेंगे इस संदर ने बहुत इस संदर ऐसे मध्वाचारे जी उपर बहुत ही संदर एक बुक पर लिखिया है सरसाक्षी पभूजी ने मध्वाचारे करके so I have prepared my entire lecture from his book marvelous book, master of peace it is a compendium for knowing about श्रीपाद मध्वाचारे so so अब जो जितने भी देवी देता थे यह बहुत ही दुखी थे क्योंकि भवाचारे की भक्ती का जो सिध्धानत है वो छुप गया है क्यों छुप गया है क्योंकि इस तरह की करी परकार विवेचनाए आई हुई है जिसकी वज़ासे जो असली सिध्धानत है वो छुप गया है इन विवेचनाओं की वज़ासे जिसकी महावरों ने बोला था कि वास्वे विदानत सूतर का जो अर्थ है उसका मर्व है मुझे एकदम क्रिस्टल क्लियर है लेकि सार्भा मटचारे जी आपकी जो विवेचनाए है यह कल्चर को फिर से स्थापित ही आजाए तो उससे जो भवान के पास गए तो भवान लेका ठीक है कल यूग में वैसे मैं लीला अवतार तो नहीं लेता है हलग यूगा अवतार लेता हूँ पर इस कार्यों करने के लिए बहुत ही विशेश रिक्ति यह जो कि हमारी सभा में उबस्त है और वो है मुख्य प्राण तो उनको बोला कि यह जाएंगे और मध्वाचारे के रूपर प्रकट होंगे और यह भक्ति के सिधान्त को स्थापित भी करेंगे and he would be like a Vedantic champion undefeatable champion और विदान्त और विदान्त का जो actual soul है यानि भक्ती भक्ती विदान्त ये देंगे श्रीपाद मध्वाचारे तो इस प्रकार से मध्वाचारे के रूप में जाएंगे मुख्य प्राण तो इसने उनकी जो identity है श्रीपाद मध्वाचारे जी की that he is combined incarnation of वायू एक तो पवंदेव दूसरा है भीमसेंची और साथ ही हनुमान जी इन्हे combined incarnation माने जाते है श्रीपाद मध्वाचारे और साथ ही ये जो मुख्य प्राण है मुख्य प्राण कौन है मुख्य प्राण basically is that air which is in वैकुंठा वैकुंठों में जो भवान श्वास लेते है जो सारे वैकुंठवासी है जो श्वास लेते है वो that air इस मुख्य प्राण तो इसके मध्वाचारे के अंदर वायूदेव भी है जो पवंदेव है साथ साने भीमसें भी है हनुमान जीव भी है और साथ ही उनके अंदर है मुख्य प्राण यानि वैकुंठ से में प्रकट हुए यह जो मुख्य प्राण है यह मैनिफस्टेड आश्रीपाद मध्वाचारे तो इसकी जब उनका जिस पकार से इनको सुनने में आया जारे देवी तो बड़े खुश हो गए और अनन्तेश्वर मंदर में इस बात ही घोषणा करने के लिए कि हाँ वाकिये में एक ऐसा महान बरत आने वाला है भगवान अनन्तेश्वर एक विक्ति के अंदर प्रवेश कर गए और विक्ति कीतन करने लगा नाश्चे लगा वो आ रहे है वो आ रहे है एक बहुत विक्ति विक्ति आ रहे है हाँ भगति की सिधानत को साबित करने के लिए आने वाले है आने वाले है तो सब सुचते है ऐसा विक्ति कौन है भई है उचल रहा है कूद रहा है नित्ते कर रहा है और गोशना कर रहा है यह कोई आने वला है कोई विशेश स्वित्यy आने वला है और स्क्राट के वाँ वत आ मिलती कहां दूणे गिंग्हों गूम हो गया पता निचला पर इस से न कहीं लोगो विशेश नोगों को यह उम्मीद मिली विशेश भक्त थे जो छुपे-चुपे राते थे उनको बड़ी उम्मीद मिली तो इसलिए इसमेकार से फिर भगवान की एरजना के अनुसार एक बहुत विशेश भक्त थे नियुकर नाम था मद्द्य की एहभट और वेदवति की इनकी यहाँ पर प्रकट होने का फिर योजना मरी महवान की तरफ से अब यह मतलग यह बड़ी वास्ते में वैसे वैशनवी थे खालग उस वक्त अदुवेतवाद निराकारवाद इनका खुब प्रचार पसार था लेकिन फिर भी अभी वैशनवी थे और यह भक्ती में लगा रहते थे और लोगों को रवायन से महाभारत से कथाय सुनाया करते थे और जितने भी लोगों को थोड़ी गलक सायमिया है उनको दूर करने का प्रयास करते थे और भक्ती को जहां तक उसके उसका प्रचार करने का प्रयास करते थे सो एक स्वां उनके मनने ऐसा विचार आया कि काश क्यास हो कि मेरे कूँ एक ऐसा पुतर प्राप्त हो जो कि भक्ती का बहूत ही प्रखर्ता से प्रचार करे और वो श्री आनतेश्वर मंदिर में थे उस वक्त कि हे प्रभु जिस परकार से पांडू जी की हाँ भीम हुए थे, करदम मुनी की हाँ कपल हुए थे, पराशर मुनी की हाँ वेदिव्याज जी हुए थे, इसी प्रकार से मेरे यहाँ पर भी आपका एक शुद्ध भक्त परकट हो, जो कि भक्ती की सिधानत को स्थापित करें, और इसलिए फिर इसी पुत्र हुए थे, जिनका देहाँ थे, एक पुत्री प्राफ हुए थी, लेकिन उनकी इच्छा थी कि पुत्र का प्राफ होगा तो भक्ती का प्रचार करेंगा, तो इस प्रकार से उनने जब प्राफना की तो फिर उनको एक बहुत ही विशेश विक्ती प्राफ हुए उनक अधिक जो मानी गेज़ती थी वो है 1238, 80, that's the time. तो इस प्रकाश से उनके प्रकटी भी हुआ तो भी उनके साइसे बहुत बड़े थे. जैसा हनुमान जी भी जब प्रकट हुए थे, अंजिना महिया के हाँ पर, साइसे पर बड़े थे वो. जैसे बच्चा थोड़ा बड़ा साइस के नहीं है. जो भीम भी प्रकट हुए थे, जब कुंदी महारे ना अवान किया था, अवन देव का, तो भीम प्रकट हुए, भीम के प्रकट हुए, भीम के प्रकट हुए, जब चटान पे आये, चटान टूड़गी, and he was big. एश्री श्रीपाद मदवचारे के साइस भी था, जब प्रकट हुए, तो थोड़े, बच्चा काई बड़ा है, he was huge. एश्री श्रीज उनकी हाइड भी थी, ग्रियूप, आठ फ्रीट लंबे थे, श्रीपाद मदवचारे, आठ लंबे चौड़े, मदवचारे, ने देखां मदवचारे कोई ऐसे नाजुक सी तस्वीर नहाती उनकी, he is huge, और इतना मोटा जन्यू उनके ऐसे लहरा रहोता है, तो दूर से कोई देखे काई, जी भक्ती करनी है, अमेजिंग, तो एस्रीज लॉजर ने आकर बदाया कि ये विक्ती तो अद्भूत है, ये वास्ते में 84 लाक योनी वाला कोई जीव नहीं है, ये अद्भूत ही विक्ती है, और ये आया है, ये वास्ते में कूस अप सिध् तो आपके जो इच्छा है वो आपकी इच्छा को पूरे करने के लिए आया है और ये एक बहुत बड़ी योजना के थैट आया है तो इस पकार से उनके बारे में एस्टलोजर्स ने बहुत प्रशंसा की और साथ ही उसके बाद फिर उनका नाम दिया गया वासुदेव तो बच्छमन में उनका नाम था वासुदेव तो अभी बहुत छोटी थे कुछ ही महीने के थे ये तो एक समय इनको लेकर इनके माता पता जा रहे थे तो जंगल से ओके जाना हुआ तो वहाँ पर एक विक्ती के अंदर एक ब्रहमराक्षस गुज़िया और वो तौला परा बड़े कश्मे था समद्दे अगे है बटने जो है कुछ मंतर इत्यादी बोलना चाहा है लेकिन ये विक्ती तो ये तो इसमें से ब्रहमराक्षस निगली ना परे बेटे की चलांदूली मेरे सर पे बड़ेजिया लाओ हमारे बेटे को लेकर गया हो, बेटे के पाउं लेकर गया है, उनकी चलन दूली कटी की, वो सबस्टरे स्प्रिंकल किया, इमीजेटली भई की वो जो ब्रह्मराक्षास था, वो तर गया, उसने छोड़ दिया वो शरी, और उन्हीं कापैसटी भी थी भाणलब क्योंकि विक्रोधर, he can eat any amount of food, तो इसलिए बच्वाने महाँ चोटे थे थे, इनको भूग भूग बहुत जली लग जाये करती है, हर आदे घंटे माने इंको अनको स्नपान कराती है, फिर भूग लग जाती है उनको, फिर मा इनको संपान करा दे, फिर इनको भूग लग जाती तो अभी कुछ ही महीं नहीं गया अभी अनप राशन अभी होना है तो अनप राशन इनका कैसा हुआ अब इनकी बहन तो घर पे थी मा वैसे इनको नहीं छोड़ते थी बहुत पे इनके साथ तो मा थोड़ा कहीं विवँःर करने के लिए बाहर गही थी अब ये रोई जाये अब बहन सूचे मैं क्या करूं भाई तो भूख राए में क्या करूं भाई तो मा तो भाई तो बहनी मा पता नहीं कब आएगी तो भापना जो बैल को खिलाने वाला बैल को खिलाने वाला एक अनाज की बोरी पड़ी थी वो गिरा दी किते है इसमें से कुछ खा लेगा तो उसको भूग मड़ी जागी वो चालिस किलो का अन खा गए बैल को खिलाने वाला अन खा गए तो जब माँ आई घर में, माँ ने कहा ये पूरी बोरी खा गया हाँ माँ इसको बहुत भूग लगी थी अब मैंने का अब स्तन पान कराने के लिए आप तो यहाँ पर है नहीं तो मैंने सुचा है एक दूदाने खा लेगा है ये तो चालिस किलो की चालिस किलो की बोरी तो पूरा बेल भी नहीं खाबाता और ये बेल का अनाच खा गया चालिस किलो तो उने खा चलो फिए आनद तो ऐसे खाए चुका है तो आनद प्राशन की जो सरीमनी होई पूरी करी लेते ये आनद तो इसने अब पाई लिए अपने आप में और अभी एक साल की थे तो उनका बड़ी इच्छा होई कि ना मैं देखूं कि जब पाजक शेत्र है यहां पर यह कहां कहां पर क्या कहा है क्योंकि मात मुझे घर में रखती है मुझे लेके नहीं जाती तो थबेले में गए नहीं जाकर एक बैल को उसकी पूछ पकड़ी उसके पीड पे दो हाथ लगाएं बैल चलने लगे और यह उसके पीछे स्केटिंग करने है और स्केटिंग करते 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 पूरा पाजक शेतर में घूमाया है हो मद्दे गेवाट उनकी मान सुचने है हमारा बच्चा का है अब हमारे बच्चे को देखा शाम को जो है वो बैल के पीछे उनकी पूछ पगल करके स्केटिंग करते करते वापस गर पहुचें वेटा तुम कहा थे वेटा पता है मैं बैल के साथ था so this is how he this is wonderful Huldi nia ऐसे उम 큰 पताजी ने गाय ली थी गाय किसी Customer ली थी और इसलिए उनको पैसे चुगाना है थे लिकिन पैसे भी थे नहीं तो It was a Debt तो इसलिए भूर चुगाना है ईयरन तो चुगाना है ऊन्सक्ता है, इसलिए भूट चुगाना है कुछ गाय बगरा ली थी, तो उसका मैं अभी इना धन राशी नहीं दे पाया हूँ, पिदा जी हो चंदा मत रो, आप अंदर जाओ ना, मैं देख लूँगा अभी, ये बास गया, उस लिक्ति का नाम था, करकशेटी, करकशेटी जी, क्या हो गया, करता है, वो आपके पिदा वो सोने की अशर्फियों बदल गए हो, सोने की अशर्फियों सोने की सिक्कों में कैस बढ़ गए है, और वो जो दाम थे, वो बैल वगरा के, दाम से कहीं को रहा जाए थे, तो वा करकशेटी बाद में आया है, उस लिए और चाहिए हूँ, मुझे बता जैना, ये तो प्र ँसके बाद पिर एक मेरे सरी में लेख लेकर अमनी लगा तो वहां से चल दिय हो, और था बारकश बड़ दूर वहां से चल दी है, और वीकप बद्धियों बद्धियों गचार अरव और वहां से बाद बद्धियों की अनतःशवर के मंदर में आपना पनात दूंदे रू अच्य के दिखाते हैं, आक… उनों रखे इनका हाथ नहीं पकणा? उनों सीधे एक पत्थर उठाया, दूसरा पत्थर था सामने, सब्सक्री चौक उठायी, चौक सामने था पत्थर, पत्थर पे लखा, क्रिशना तो जो अध्यापक थे वाद है रहान है करते हैं यह कुछ नहीं सीधे कृष्णा क्रिश्ण भक्ति का प्रचार बशार करने वाले इतने एक्स्टॉर्णरी कि खेला खुदा करते थे पीचर ने बोला, अध्यापक ने बोला कि तुमना थोड़ा पढ़ाई भी क्या करो पढ़ाई भी क्या करो कभी पाटशाल में भी तुमको नजर आना चीए कहते हैं आप क्या पढ़ाने वाले हैं आपने पिछले हफ़ते यह यह पढ़ाया आज आप यह पढ़ाओगे, और अगले हफते आप यह पढ़ाने वाले हो, इस तरह से जो पूरे समेस्टर का कुर्स ही है, बताने वाले हो, और चार साल को बीटे का उसने आप यह पढ़ाने वाले हो, राइट? आप यह पढ़ाने वाले हो, तुम क्या क्या पढ़ाएंगे वे तो सब पता ही है, तो कुछ लोग उनके बच्चे सी इर्शा ना करें, मद्यगे बट, इसलिए मद्यगे बट ने सोचा कि ना, मैं बच्चे को घर पे लेकर शिश्चा दूँगा इसको, ऐसे तो को लोग इसे इर्शा कर लेंगे, ऐसा, पर इस यह वाज, तो इससे कभी टीचर को जाते थे, टीचर को भी घर होता था, यह बटाते हो कि मैं वासुदेव का, मैं अध्यापा हो, अध्यापा का, जी वो तो पहले से सब कुछ जानता हो, तो ऐसे कही चीज़े बोल जा करते हैं थे, क्ला पहले थे, एक समय वो कथा कर रहे थे, उन्हीं कथा में इतनी मिस्टेक थे, अभी चार साल के हैं, तो बीच में खड़े होगा, क्यते हैं, आपने गलब दाया, इसका सही वरण यह है, यह है, उन्हें का, अच्छा, सच में, क्यते हैं, हाँ, बिलकुल, श्लो कोट कर दी हो चार साल की हुमर है उनकी, उनका उपने इन संसकार हो गया, पांच साल की हुमर है, वैसे आठ साल की हुमर में उपने इन संसकार होता है, पर पांच साल की हुमर में उनका उपने इन संसकार भी हो गया, तो जब उनका उपने इन संसकार हुआ, तो जितने भी देवी दरता पुष्पो की वर्षा करने के लिए उनकी अपने संस्कार को अटन करने के लिए आए थे और एक समेना उन्हें बोला पिता जी आप देखना आगे जाकर जिए बहकती का सिध्धान ऐसे स्थापत करूँगा कि कोई भी ना उसको कट नहीं कर पाएगा अच्छा सचन बेटा पिता जी बेटा इस समय देखो अधवेट वाद जरा कारवाद का इतना प्रचार पसार है ये तो तुम बिल्कुल वैसी बात कर दी मानों को सूखी लखड़ी लेकर के बोधी और पेर निकला है ये तो तुम ने बिल्कुल वैसी बात कर दी बेटा किते पिता जी ये सूखी लखड़ी उन्न बोधी और पेर निकला है किते अब तो आपको संतुश अब तो हो गया संतुश इस बात का कि वई मैं भक्तिया से दान सावे थे रहूँ तो मणी मान नाम का एक राक्षस था उसने ये भीम जी के समय का राक्षस है भीम जी से पिटाई हाई हुए इसने तो अब यह पिर आगए इस लीला के ने मणी मान की रूप में इसने किया कि हो जब पेर जो होगा था जो कि मदवा चारी जी ने सूखी लगड़ी से को दबा कर गया निकाला था उसने उसके अपना जहरीले दात मानने शुरू किया कि यह ना मैं इसको पने जहर से वरिक्ष को जला के राक कर दूँगा उसने उसमें दात मानने शुरू करते करते हैं करते उसके दातों में सेंसिटिविटी आगी लेकिन पेड़ों को गुज मी नहीं हुआ तो फिर मदोचाली जी निकाह होगे तुम्हारा और बुज करना है तो अब इर्शालू बहुत था ये जो जी भीम से इर्शा करता था तो उनी के अवतार है हाँपर श्रीपान मदभाचा रहे उनके उबरस ने अटाक किया अटाक किया उसको तो ऐसे पकड़ करके नीचे रखा और अपने पाओं के अंगूट्थे पे की नीचे इसको दबा दिया और वो नीचे तलब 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 मेरा बेटा कहा है अब ये आनतेश्वर मंदिर में थे तो उन्हें बुलाए है वासुदेव वासुदेव वो च्छलांग मार करके आगए हाँ मा बेटा अभी तुम कहा थे मैं आनतेश्वर मंदिर में था यहाँ पर सीथे मिल ले यह है I travel by air जम्ब मार करके आगए एक समय इनकी मा ने बोला बेटा आजाओ प्रसाब तयार है लेकिन ये चारों तीर्थों में जाया करते थे चार तीर्थों में स्नान करेंगे और कैसे स्नान करेंगे हास्नान करेंगे चलांग मार करेंगे तो इनकी मा ने बोला बेटा तुमको स्नान करने में देरी लिज़ देखे नहीं मा जब भी गुलाओं में आजाओं मा लेकर ना चलो तुम्हारे ले में और सरल कारे करता हूँ वोने वही पर अपना उठा मारा और वहां से जल निकलना शुड़ हो गए घर के अंदर और यह जल कैसे हैं? एक यह तीर्थों का जल हैं लेकिन बिटा यह तो एकी तीर्थों का जल है तुम्हार तुम्हार चार तीर्थों में आते थे जो गए हैं ऊपना उठा हमारा और वहां से जल निकल के आगया ऐसा तो ये मद्धो सरोवर के नाम से जाने जाता है ऐसा और एक समय उनके गुरू के पुत्र को बहुत ही सरदर दो रहा था तो सरदर हो रहा था तो वो एकदम बैठी गए वो तो उसको उनके कान में उन्होंने बस फूख मारी फूख मारी सरदर पर चला गया दिविगाम पर राप्त हो गया भक्ती मिल गया और वो कीतन करने लगे तो उनके जो शिशक जो टीचर था उनका नाम था तोड़न तिल्या वो तोड़न तिल्या ने कहा देखिए आप मेरी कंख्षा में तो कुछ सीखने लाइग है नहीं तो बंदर अक्रे मट करके है आपको वहां मिलेंगे आप उनसे आगे शिक्षा लीजेगा उनसे आपको सन्यासी मिलेगा तो इसलिए इस पकार से उनने ये टाय किया कि हमें अच्छुत परिक्षण जी के पहांच जाँगा अच्छुत परिक्षण जी पहांच जो पहुंचे है उस पर अच्छुत परिक्षण फे ब्रिद्ध हो गए थे अच्छुत परिक्षण जी अंदर अंदर रहते थे बाहर ने जाते थे योगि बाहर अदुएत वादी हैं निराकार वादी हैं कुछ अदुएत वादी जो ह पत्तमीज भाषा, गंदी भाषा, उसे का समान करते हैं, और वॉलन काइंड आप पीपल, तो इसलिए कुछ ऐसे लोग भी भागते हैं, तो इसलिए कुछ हरी के भंद जो है, फिर वो शांती से अपना बस भक्ती करते रहते थे, यहीं में से थे अचुत प्रेक्षा, तो इस जेना, तो बहुआन अनन देश्वर ने एक विक्ति के माद्यम से उनको यह बात बताई, और सोच देब अच्छा पता नहीं कब ऐसे यह विक्ति कब आईगा, जब इन से मिले, तो इन से मिलने के बाद, रसुदिव जी से मिलने के बाद तुरूंत पहचानगे कि यह वही जिनको यह बहुआन अनन देश्वर ने का था कि एक विक्ति मिलने के लाएगा, जो कि वह बहुआन का, एसोचीट है, बहुआन का पार्षिन है, उन से मिले, और उन से बात करने बाद, उन ने का, अब आप मुझ को सन्यास देजे, मैं सन्यास दिनने के लिए हूँ, सन्या भी बोलते हैं लगा, जो घर में भी तो बक्ती होती है, घर बसाओ क्या हम भकतनी हैं बटा, अमीत हैं बटा, तो ये तो चला ही आ रहा है, तो अलगा ने का, नहीं देखो मुझ को तो सन्यास देने का, ने मैं तुमसे अनुग्रह करता हूं, उनकी पिता जी ने बोला, मद सन्यासी हो गया हूँ तो आपने हाँ जोड़ करके ना ये सावित कर दे कि मेरे को सन्यास ले लेना चाहिए अब जलो जी और कर लो बाद ये गए अच्छो प्रिक्षी बास अच्छो प्रिक्षी ने का जी मैं क्या कर सकता हूँ अब ये आप डिसाइड कर लीजे तो उन्हें जब देखा कि माता बितने दुखी हो रहे हैं तो फिर उन्हें ठीक है अगर एक और पुत्र अगर आपका हो जाएगा तो पुत्र आपकी भी देखबाल कर लेगा तब तक फिर मैं सन्यास ने लेता ठीक है और बहुत ही bells Veda Gauti Ji का एक और पुत्र भी हो गया अपट मात एक पुत्र हो गया अगर तो आपका एक और पुत्र हो गया । अब तमा सन्यास लेग सकता हूँ अपका अब तो अम तू दू तो हम माते बटा है तू कौन देखीगा हमें हमारी देख रहें कौन करेगा परी तो हूगे है को और बेटा आगे जाके he is going to become a sanyasi विश्ण दीर्त but this is how it happened तो इस परकार से he waited and at the age of 11 he took sanyas उंगा नाम बड़ा पूर्ण प्रग्य पूर्ण प्रग्य means the one who has complete devotional knowledge जिसके बाद संपूर्ण यान है पूर्ण प्रग्य इसने मध्वाचार जी के तो विदान्त सूतर पे भाष्चे है उसका नाम भी है पूर्ण प्रग्य भाष्चे और पूर्ण प्रग्य भाष्चे से बहुत कुछ लिया है हमारे आचारों ने बहुत कुछ दिया है पुरणप्रद के भाष्य ब्यूटिफुली एक्स्पेंस अच्छुत प्रेश्च जी की अच्छा थी कि एक्स्पेंन किया जाएं लेकिन न इसमें माया बात अखनन बहुत ना हो अपना हमबस अपना तत्तो बताएंगे यह तो हैं प्रेहना के लगुटाज्च के है इसद्ट पर बदिःब और भगवत पाथ इसद्गाना के मुटाजरे करना हो अच्छा हमें पता है कि आपो से स्टव कारी तो उसने विशेश के केले मंगाए जो की डियर फुट लंबे थे डियर फुट लंबे केले और उनका जो डायमीटर था वो था दस इंच दो इंच का वाला केले तो हमने खाया वाए दस इंच और डियर फुट इतने बड़े केले थे ऐसे उसने दो सो केले मंगाए और वो सब किसम मदवाचारे खा गए उसका एक और लिक्ती आया उसने उसके बाद चार हजार केले दिये और एक हजार लेटर दूद दिया वोग लगा अब नहीं खा पाएंगे वो ये भी खा गए क्यों बता लगा जयो शेपाद मदवाचारे जी जयो लगाज जो जटरागनी है लाई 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 संवक आफ भीम सेंजी तो इस भी है विशेश उपसे जब उनका उपने इंसनस्कार हुआ तो उसमें क्या है वायू को पर रणाग परनाम करना तो और एक बहुत ही विशेश गरण तो नों लिखा महा भारत तातपर निर्णा है जिसमें जितने भी कॉंट्रोवर्सीज हैं शांसलों के अंदर उसको बड़े सुंदर से एक्स्प्लेइन क्या कि वासमें वो कॉंट्रोवर्सीज नहीं है तो रहमायड की कॉंट्रोवर्सीज बिली उनने और महा भारती कॉंट्रोवर्सीज बिली जिसके जो कहीं हो डाट होता है कि भला भीम से नहीं दुशासन का खून पिया तो भगता है वो खून पिलेंगे नॉन रेज ऐसे कैसे यो चीर और खून पिले हो तो मदवाचारी जी एक्स्पेंट करते है कि भीम से नहीं खून नहीं पिया था सीना फाला था दुशासन का और फ़र चिला रहे थे वाँ इस चीखने से ही जो है उनके अंदर का जितना खून था वो सूख गया था वो गंदा कुण यो पियेंगे दुशासन का पीना तो शहर पियेंगे कोई जूस पियेंगे गंदा कुण यो पियेंगे वो तो इस रांके कही एक्स्पेंशन है यह इस वे ब्यूटिफुल एक्स्पेंशन राम जी का सीता मेरी को त्याग करना, क्या वाके में त्याग था नहीं था, इसको एक्स्प्रेंग किया राम जी का वाली को छुप करके मारना, इसको एक्छी से एक्स्प्रेंग किया शुंबक को मारना, शुद्रू कैसे मार दिया, राम जी भीद भाव करते थे अच्छा आरे बांगडु भटूरे इंसान शबरी के जूटे बेरियों खाई फिर उनने और निशाद राज निशाद राज से उनने उनने साथी क्ले जो क्या बोलते हैं उसको जो द्रवे होता है पेड़ का द्रवे होता है अपने जटाए बनाने के लिए वो भी लिया था साथ उनका आलिंगन भी किया था यह गोला था आज से हम चार भाई नहीं आज से हम पाँच भाई है ऐसे क्यों होता है सब एक्स्प्लेंड किया है इन वहाँ भारत ताक परनेड है थर्टी टू चैप्टर जैसे के अंदर ब्यूटिफुली एक्स्प्लेंज तो इस तरह से उन्होंने और उन्होंने कोमेंटरी और शुमत भागुता हम इश्व पनिश्रत कोमेंटरी जो है अच वैलोवल भी हैसकौन के अंदर जाए श्री श्री आदब पारत सारती जी की जाए लताविशा का देवी की जाए सीतरान वक्षमान जी की जाए श्री बहुन इताए की जाए अब क्योंकि और उन्होंने कोमेंटरी सो लिग दी है जाहcking है जाए बहुने प्रणां किया। और नजा निश्री ने कि आगे वरूने अपना भाशे रखा और नल्हा निश्री ने कहा कि और मैंने आँका भाशे देख लिया है इसने अण थोड़ी करेक्शन करीब मदो चल्डनी का हाँ बताइए इसमें क्या करेक्शन करनी है कोई बुला इसमें आपने लिखा वाया है कि मैंने यथा शक्ति यहाँ पर विदानतर सूतर की उपर विवेशना दी है उसका भाशे लिखा है मैंने अपने यथा शक्ति यहाइ, यह यह यहाइ नहीं नहीं यहाइए यहाइ। वेद राजी से मिनने के लिए अब यह जो आगे गा है उनको लगा नहीं नहीं हुस्ता गुरुदेव को हमारी आवशकता पड़े ये भी उनकी पिछे-पिछे चल दी है अब पिछे-पिछे चल दी है अब ये तो छांग मारते हैं आट एक पहाड़ी दूसरी पहाड़ी तीसरी पहाड़ी और अब ये उपर चल लेकिना फस गए जा ओ नीचे जा नी पाएं आगे बढ़ना पाएं तो बीच मे आगे ओ ठागये जैसे वेद व्याजी से मिले वहापर वेद व्याजी ने देखा कि ना मद्वाचारी जी आये हूँ है और सब ही बैठे वे थे वहाँ पर और वेदव्याजी वहाँ पर संदर कता कर रहे थे वहाँ श्री हरी की कतायी कर रहे थे तो गज़े चुन्हों ने कता को बीच में रोक कर रहे गोला बेद वाजी ते वेद वाजी उठे और उनका आलिंगन किया और पताया कि न मैं तो अपने भाष्टे लेकर क्या हम कि गा हैं विदान्त सुत्र पे बगुदीता पे वेद वाजी ते वेध वाजी नहीं कहा है रहे इतना संदर भाष्टे है यह बहुत बढ़े बता है, तमने यह बहुत चाह है, यह बहुत चाह है, वैसे परणफ उपर कर दो यह नीचे कर दो, इस नाइस भरी, सुपब, एक्सिनन्ट, सौ मेसे दो से दो से नमबर, अपसलुटी, फैंटास्टिक, इस तरहां से अप्रूबल दिया, उस से नाइन रिशी से मिलने के ले गए, बेदगाजी उनको लेकर लेकर लेगए, नाइन रिशी से मिले, वो तपस्या कर रहे हो वहाँ पर, वास्तर में तपस्या का आनद सबसे शेष्ट है, इसलिए नारा कि इसलिए उनको बड़की होए, अज़ने बताया कि आगे जाकर कि आपको भक्ति का प्रेशार करना है, कुछ लोग पसंद नहीं करेंगे, जैसे सूरज ने निकलता है, तो अल्लू लोग पसंद ही करते, उल्लू अन्द हो जाता है, है अरे सूरज निकला आए है, सूरज हरी का एक मतलब बंदर भी होता है, हम भी हरी हैं, एवरिधिंग इस वान, तो कुछ लोग दुखी होंगे, लेकिन आप दुखी मत हो ना, आप उसे बिलकुल, ऐसे दो लोग दुखी होता है, लेकिन सूरह जो निकलता है, तो होता क्या, लोटस होता है, जो भक्त होंगे, शद्धालू होंगे, उनकी शद्धार खिल जाएगी, और जो अलू होंगे दुखी होते हैं, ने का रहे, का निकला है भाई, ये तो भक्ती का सुरु निकला है, ऐसे लोग दुखी होंगे, पर आप चंदा मत करो, आशिर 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 औरहाके साथ है दिश्वार सबस्तार से और वह आगे बढ़े साथ ही उनको मूर राम के बहुती विश्वश शुग्रhr उनके बारे मता लगा कि अब उनको प्रात करना है तो यहा हुआ विक्ती थे उनके नाम था नरहरी करके अब इनर्थ हरी नाम को जो विक्टी था मदवाअचारिजी से इतना Impress हुआ है शोचा कि मैं दिक्षा लूँगा त yogh लूँगा, तो उन्हीं से लूँगा, तो उसे शिख Panama लूँगा दीकि मदवाचारिजी ने रस्ते को उसको बोला के फिर एक ब्रामन को दिये थे ब्रामन से हनुमान जी को मिले थे भीमसेन को मिले थे फिर इस ब्रामनों की परंपरा में अब भी करते करते फिर फाइनली इस राजा के पास पहुँचें इस राजा से तुम वो डीटी लेकर क्या हो अब यह जो वापस गए अब ऐसे मूल राम जी की डीडी कैसे हो दे देंगे तो हुआ कि उस राजा का दिहान दो गया ले उनका राजमार बड़ा चोटा था राजमार राजा बन नी सकता तो फिर यह डिसाइड हुआ कि उनके हाँ को जो विशेष हाती है जो राज सिख हाती है वो डिसाइड करेगा कि जिसके गले में माला डाल दी जाएगी उसके हाथ में उसके सूने माला है जिसके गले माला डाल देगा फिर वो राजा होगा अब यह नरहरी जब पहुँचे वो हाथी दौरताव आया इंगी गले माला डाल दी तो इसलिब राजा कौन हो गए है इनरहरी, who has taken दिक्षा जो जी, okay, then he became the king अभी राजा बने, राजपार संभाला by the time जो राजपार बड़ा हुआ जो राजपार बड़ा हुआ, तो राजपार को बोला कि ओके आप तुम सबको संभालो रचपार बोला लेकिन आपने इतनी साथ समय ला है आप जो मांगेंगे, मैं आपको दूँगा राजपार हुआँ घाए, जो मूल्राम के जो डीटीज है, जोकि यो राम जी नहीं दिये थे तो वो डीटीज मुझको वहीं विग रहे हैं मुझको चाहिए, बिलकुल जी दीए तो इस प्रकार से इनको ये मूड राम के डिटी स्क्राप्त हुए और फाइनली वो शिपात मदवाचार जी के पास पहुँचे और इसी प्रकार से बहुत ये सुन्दर लीला है उरुपी कृष्णी के प्रकट होने की एक समय मालापे नाम के स्थान में जो सीशोर है जो समुदर का स्थान है वहाँ पर एक शिप फस गया और वो भवर के अंदर घूमे जाए घूमे जाए घूमे जाए इस प्रकार से वो निकल नहीं बारत हो उस भवर में से लेकिन पावंदेव के शक्ति के इनके बास है मदवाचारी जी के बास तो उन्हें ने खाए किया श्वास लिया जिस प्रकार से श्वास लिया तो भवर था वो सारा चूसके नहीं अपने अंदर ले लिया तो ये स्टेवल हो गया तो उन्हें देखा आए ये तो हमारी मदद तो उन्हें आणि कर दी श्वास बद्वाचारी और है भी ऐसे हूज तो दूर से दिखें हो तो तो उनको देख करके उन्हें बड़े उसाहिए हुए कर ते अरे वाँ हमसे जो नंगे हम आपको देंगे अब महराज, महराज, का नाम है प्रभुदान महराज है इसमेश प्रभुदान सभी महराज जी की जाए महराज का हार देख स्वागत है Hare Krishna महराज महराज को चेर देंगे प्लीज समबड़ी कहने के चेर टू महराज तो इस पिकार से आपके शिप के अंदर एक बहुत ही विशाल टुकड़ा रखा हुआ है चंदन का और गुपी चंदन का क्योंकि आप लोग कहां से आ रहे हैं और दौर का से तो इसलिए वो विशेश टुकड़ा मुझको चाहिए तो बहुत सारे बढ़े बड़े टुकड़े पड़े थे उन में से ऐक बहुत बढ़ा टुकड़ा था तो इसको उठाते है करते करते है किसलिप डिस्ग होने व歲 थी तो ने खानिया आप लोग मैं उठाओ उन्हें आर्राम से एक हाथ से ऐसे उठा लिया बड़ा टुकड़ा गोपी चंदन का इसको लेकर जाय जाय चैसी वो उरुपी में अंदर प्रवेश किये तो एक टुकड़ा च्छटक के गिरिया उसमें से निकले बलराम जी बलदेव जी की जाय तो उनका नाम रखा वंग भांडेश्वर बलराम जी के जो डिडीज है इसको बाकी जो दुसरा टुकड़ा था उसको लेकर जब गए और उसमें से निकले फिर उरुपी कृष्णा तो यह बहुआश्टी कृष्णा का बाल रूप है जो कि बहुआश्टी कृष्णा ने देखा था कि ना इसा कुछ हुआ है तो उनकी बड़ी बड़ी इच्छा हुए कि मेरी बड़ी इच्छा है मैं आके बाल रूप को लेख सकूँ तो इसके उनकी आगे भी फिर बहुआने बाल लीला हैं प्रकटके और साथ की यह विग्रे प्रकटके दोनों के लिए देव की मयां के लिए भी और रुकूणी जी के लिए भी तो रुकूणी जी के पाफ जो विग्रे थे फानली फिर रुकूणी बंदमे प्रिजरबर थे इनलब फॉम ऐगी है इस त्रह से बहुआ की इच्छा से बहुआनी के पाश से और इस गुपी चंदन को ले करके फिल गे जो नाविक ठेले कर जा रहे थे और इस प्रकार से उड़ुपी कृष्ण ये प्राथ हुए श्रीपाद मदवाचार जी को भी बोल उड़ुपी कृष्ण की जाए बहुती संदर रिगने है और बहुती चोटा मंदर इसलिए मनाया ताकि ना जादा लोग एकठे ना हो उसमें आते हैं लोग दर्शन करते रहें जाते रहें तो इसलिए ये मेरा वैरी स्मॉल टेंपल दूसरा कारण था कि श्री आनतेशवर मंदर में लोगों का जाना कमना हो जाए तो इसलिए उन्होंने ये मंदर वड़ा छोटा मनाया ऐसा साखी वहाँ पर एक विक्ती थे एक समय अपने शिशों के साथ थे तो वहाँ पर एक राजा आया है उनका नाम था राजा इश्वर देव और ने का यहां से जो जाता है उसको सरोवर में खुदाई करनी पड़ती है उन्हों बोले देखिए हम क्या खुदाई करें हम तो सन्यासी लोग है तो मदो चाने का अच्छा कैसे खुदाई करते हैं बताओ जिरा वो अंदर कूद गिया और खुदना शुरू कर दिया खुदते खुदते इतना खुदते ही रह गया मंद चाने का चलो हम लोग तोटते है ऐसे गुदी था उसका नाम सा जलालुदीन खिल जी यह अलावदीन खिल जी का चचेरा भाई था ही इसने रोक लिया कि ये गंगा नदी को कोई पार ने करेगा है कोई हिंदू पार ना करने पाई उसने ऐसा बुला तो इसलिए उने बुला देखिए हमें जाने दिए गंगा माई को पार करने दिए ने जी, not allowed तो मदवचार ने का ओके लाओ अपना हाथ पकड़ो सब का हाथ पकला उसने उनका हाथ पकला, हाथ पकला, हाथ पकला, हाथ पकला इसलिए चेन बनाई अब मदवचार जी जो है गंगा नदी को उपर सल रहे है और जब जलालु दिन खिल जी ने दिर देखा, तो बेहोश हो गया उठा, फिर बेहोश हो गया उठा फिर भिहश को है, उठा फिर भिहश होगा, ऐसे साथ बार भिहश कोई, जो कि उनका हाथ पकड़े नहेते हैं, जो हाथ छोड़ेते हैं, वो ढूप जाते हैं पुर्टेरो ने उनके उपर आकरवन कर दिया और लुटेरो ने उनके उपर आकरवन कर दिया तो मदवा चाले ने काथ किया और लुटेरो ने उनके उपर आकरवन कर दिया तो मदवा चारी ने क्या किया जो भीम सेंग की शक्ती है अपने उपेंदर में डाली और अकेले उपेंदर ने सो लुटेरो के ऐसी पिटाई मारी यह सबके सबकी वहाँ चटनी बनी हुए थी और इसी प्रकार से एक समय ऐसे चोड़ो ने ओनकुबर एक और आकरवन किया था तो मदवा चारी ने क्या किया सबको मूर्ती बना दिया सबके सब लुटेरो बिकेंब लाइक स्टोन उसके बाद जब लुटेरों आख का है का ह बाग ने हमला कर दिया और बाग था कैसा नौ फुट लंबा बाग था ये और तीन सो किल्लो का ये भारी भरकम बाग था ये ऐसा जब इस प्रकार से इसने आकरवन कर दे सती तीर की उपर और मदवचारी ने जब देखा दूर से तुरंट पहुचे एक खिचा के गुसा मा लगारा उसके सारे दांट तूटें और वही की में बाग एक घुञसे मर गया तो जैसे सुनकर ले बागी बाग भी आए हॉए ऑपा को मार दिय हमारे पापा को मार दिय है किसने उसको आज सब को एक एक घुंसा मार गए जस वन पंच ऐसे हैं लगे हुआ है इसे नहीं नहीं इजी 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 तो इस परकार से भौते के च्छाओं के बाग अधर शिशे के हिदरे में हो तो गुरू क्या करते हैं अपनी वाणी के पंच से उन सारी भौते के च्छाओं को दूर बखा जाते हैं और जोतने भी चोर उचके हैं जो के हमारे अंदर हमारी भक्ति को चुराने के लिए आते हैं अपराज वाले जो चोर उचके हैं इनको मार बखाने की शक्ति भी गुरू मुर्थिय वास था हमें एक सब्सक्ति वाला न से पहुंचे वाला न से पहुंचे ही वाज़ी वास था ही पोटी इन मूड और देखा उनके उनके न कुछ हलकत पहलावान वले शिश्य भी धिनको इसक्ति बड़ा दम था खम था और ने का चलो सम मिलकर के मिरे को परास करो तो सारे शिशों ने मदवचारी वीब आकर बंड के वाला है सब को ऐसा पटका तार-तार-तार-अई-ई-ई-ई-ई-ई-ई तो उसक्ति गूरु पटकते हैं जिब शिश्यों में थोड़ा घमनड आ रहा होता है तो पटकते हैं या तो फिसकली पटकते हैं लेकिन वैसे गवंड को पटकते हैं गुरु देयों, हाँ, ऐसा भी होता है, येस, और रिशी केशे मौचे तो वहाँ पर एक रिखती था, जो मायवाद, जो बिसकली, मायवाद की शिशा लिया हुआ था, बस वो, लेकिन आ करके वो उसमें, मद्वचार्जी आए, उसके सप भगत के, उनों खलाया है, पला, आओ भगत की उनकी, मद्वचाने का लेकिन दुम तो अधुएत वादी हो, मेरे से इतना प्रेम कियो हैं, मेरे सपने में आदी शंकर चारी जी आया थे, और ने का था, कि मेरे को आप से जाके शिक्षा रिशा लेने चाहें, क्योंकि असली ग्यान तो आपने दिया है, उन्हें जो है सिर्फ नास्तिकों को गुमाने के लिए ग्यान दिया है, अधुएत बाद, and then he became fully surrendered, इस तरह से कुरुख श्रतर जो पहुँचें, उन्हें कहां यहां पर वास्ते भीम सेंज जो थे, उन्हें कहीं रक्ष्टों का बद किया, ते आपने हाथियों को तो ऐसे गुमा करके फैख जा करते थे आकाश में, उस लिए फिर आकाश में गए वो, हाथी, और यह दौपड़ी के हाथी थे, तो फिर फानली हाथी फिर भो कहां गए आकाश में, तो तभी न वहाँ पर एक हाथी आगई रहा, तु, उन्हें रहें औ वो उनका है लेकिन इसको वापस भेजिया एक वापस आगे है ना भी हम सेंजी तो उनका काम पूरा ही करना है अजया रहा है भी हम लेकिन इसको रख देते है भापस अजया लेकिन इसको ना भी हम सेंजी तो ने पर देते हैं लेकिन इसको हम पूरा है सब कीर्टन करें उनके हाथ में ये पेड़ को बंदा हो देख रहे थे वो इस तरह से जो कीर्टन करेंगा गुर्दे उसको भक्ति लिदा का बीज देंगे जो की वास्तव में कृष्ण प्रेम के फल के रुक में फली बूत होगा री बूल तो कई लोगे है उसे इशाभ भी करते ही थे उनके वशी करांड मंतर अस्तंबन मंतर की वह स्तंबन हो जाए उनका सवास हराब वहुजाए उनका मन विचलित होजाए लेकि किसी परकार का कोई भी आटाक के इते उनके कारें नहीं करता था एक विक्ति उसे बड़ा ईर्शा करता था तो उसने आकर के चैलेंज किया मदोचारे को चैलेंज यू क्रिश्न उसने आ पर साथ जो है उसने हजार लोग बosh गुलाए उसने और रसी बादी इनके गले में यहां से कीश रहे हैं जोग यहां से कीश रहे हैं कभी हरिकत्हा निकलेहिना वो खिच खिच के किच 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 खिच किच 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 आजे से गीले पीछ लिए होगया मदर जाने के तुम होगया है है। Are you done guys? And then he continued listen this was the thing aur एक समय उखे रखे रही ज़ए धिननका नाम camera तो एक समय उरूपी मंदिर में उन्होंने जाते हुए देखा मदवाचारे जी को और अंदर जाके नो दर्वासा बंद कर लिया करते थे गुरुदेव यह कह था जो सच है तुमने उसे का दर्शन किया और जो तुमने देखा वो मेरी इच्छा से देख पाए तुम तो उन्हों के अंगुटे से तना प्रकाश निकला कि पूरे कमरे में ऐसे चार सो गोट का बल दल गया हुए अब पढ़ लो गुरुदेव तो इसले अगर शास्तर भी हम पढ़ पाएंगे तो गुरुदेव की चरनों की किर्पा कि माद्यम से वास्तर में हम शास्तर को समstart महासागर में थे तो उसमने लहरे आ रही थी तो लहर ने महासागर शांथ हरेक्रिश्णा सारा सागर शांथ होगे ये देख करके सब के सब गुर्दे मोशकती है भाई हम गुर्व का मागते हैं क्योंकि हम ललू ललो लोग है और फाइनली और बीटिफुल पास्ट रिम उफिस डेपार्टिंग उनका फेवेट जो उपनिश्ट था आइतरे उपनिश्ट एतरे उपनिश्ट से वो कथा क्या करते थे तो एतरे उपनिश्ट से उनने कथा की उसका करते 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 इतनी सुन्दर कथा थी ये उसके बाद उनने का चलो आप कीतन करते है तो कीतन शुरूआ एतरे उपनिश्ट के बाद because from there he went to Adi Badri towards his Ishtadev Shriya Shulafid Vyasi जस्पकार से उन्होंने अपना डिला उन्होंने समाथ की but he was really an undefeatable champion undefeatable champion of Vedanta भक्ती को ते है शक्ति शाली तरिके से उन्होंने थापित किया और चमतकार उन्होंने इसलिए बताया कि अबरा कड़ाबरा इसु मसीतर को ठीक कर दे उसके पर कुरास लगाएंगे और उन्हों डांस करता बले-बले करता निकल दायागा ये देखिये तो कम बुद्धीमान लोग किया चमतकार को नमशकार करते है तो उसे क्योंकि जानते थे at the same day he was very delicate हाले के बाएंगे देखा है कि उनके मसल वसल six pack दिखा दिखा रियाता है मद्वा चारे but he never went to gym वो सवभावी ग्रूप से बहुत बलिश थे तो अध्यात्मे ग्रूप से बहुत बलिश थे शालिलू से बहुत बलिश थे तो इस पिकार से उनने फिर अपना तिर भाव की लीड़ा पूरी की और सबने उसके बाद पर उनके नाव का गुणगान किया और उनके नाव का एक अश्वम भी लिखा गया बग्तों के दुवारा so he was very very special soul so I know the time is up now तो कि 845 बाव की अपकी इस्ट गोश्टी है तो मैं अभी कोशनर से ने ले पाऊंगा तो ही पर मिराम देंगे श्रीपाद मद्भाचारे जी की जाए श्रीला प्रभुपाद की जाए श्रीपाद मद्भाचारे तिर भाव जेती महा महत्सव की जाए वैस्ट गोश्टी की जाए